Good morning class fifth. हम पढ़ रहे थे chapter twenty prosperity from agriculture, अर्थात खेत से खुशहाली। आज हम पढ़ेंगे fertiliser and pesticides. Fertilisers and pesticides are used to get good harvest. ठीक है, तो अच्छी फसल होने के लिए या अच्छी फसल प्राप्त करने के लिए खाद का उपयोग किया जाता है। Formerly people reared animals and heaped their dung at one place and used it as manure in the field. अधिकांशतः जो विलेज में जो लोग खेती करते हैं वो जानवरों को भी पालते हैं और जानवरों का जो गोबर होता है उसे वो एक स्थान पर रख देते हैं और उसे खाद के रूप में अपने खेत में फसलों के उत्पादन के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, nowadays we use fertilisers such as urea. वर्तमान समय में रासायनिक खाद का उपयोग किया जाता है जैसे urea, DAP etcetera to get good harvest. अर्थात अच्छी फसल प्राप्त करने के लिए वर्तमान समय में रासायनिक खादों का उपयोग किया जाता है जैसे यूरिया और डीएपी। ठीक है, precautions have to be taken while using fertilisers. तो रासायनिक खादों का उपयोग करते समय हमें सावधानी रखनी चाहिए। Excessive use of fertilisers may cause skin diseases, stomach upset, headache, sickness etcetera. यदि हम ज़्यादा खाद डालेंगे, सॉरी रासायनिक खाद डालेंगे फसल पर, तो इससे हमें चर्म रोग, पेट दर्द, सिर दर्द और बेचैनी आदि बीमारियां हो सकती है। ठीक है, insensible use of fertiliser destroys the fertilizer fertility of the soil. So we should use organic fertilizers or dung fertilizers as far as possible. देखो होता क्या है कि हम अच्छी फसल प्राप्त करने के लिए रासायनिक खादों का ज़्यादा उपयोग करते हैं और ये जो रासायनिक खाद है वो मिट्टी में मिल जाती है और जब ये रासायनिक खादें मिट्टी में मिल जाएगी तो मिट्टी की जो गुणवत्ता है वो धीरे-धीरे क्या हो जाएगी, नष्ट होती चली जाएगी।
ठीक है, तो क्या होगा, मिट्टी की जो फर्टिलिटी है, जो उत्पादन क्षमता है, वो धीरे-धीरे क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसलिए कहा जाता है कि फर्टिलाइज़र जो रासायनिक खाद है उसके स्थान पर हमें प्राकृतिक खाद का उपयोग करना चाहिए। ठीक है, अब ये प्राकृतिक खाद कैसे बनेगी ये हम आगे पढ़ते हैं। ठीक है, चलो अब हम खाद बनाते हैं, प्राकृतिक खाद। Dig out a pit in a corner of your school. तो अपने स्कूल के किसी कोने में एक खड्डा खोदे। Put fallen leaves and twigs from trees and left overs the overs of the mid day meals into it. और अपने स्कूल में जो पेड़ लगे हैं उन पेड़ों से गिरी हुई जो पत्तियाँ हैं, ठीक है, उसे और आपके स्कूल में जो मिड डे मील का जो खाना बनता है, ठीक है, उसके फलों के छिलके, सब्जियों के छिलके, वो सब उस खड्डों के अंदर डालें। और यदि कोई गोबर है, ठीक है, उसे भी आप उसके अंदर डालें, उस खड्डे के अंदर। ठीक है, तो पेड़ पौधों पेड़ पौधों से गिरी हुई पत्तियाँ हैं, कोई फूल है, ठीक है, और या फिर कोई आपका जो मिड डे मील का बना हुआ जो मिड डे मील के जब बनता है उस समय फल और जो सब्जी है उसके छिलके, वो सब उस खड्डों के अंदर डालें। ठीक है, अगर कोई गोबर है तो गोबर भी उसके अंदर डालें और उसमें थोड़ा सा क्या समय समय पर पानी डालते रहे, तो कुछ दिनों के बाद में क्या बन जाएगा, आपकी खाद बन जाएगी। ठीक है, और उस खाद का उपयोग आप स्कूल के पेड़ पौधे जो हैं उसमें डालकर आप उसका यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, स्टोरिंग ऑफ ग्रेन्स, ठीक है, अर्थात अनाज का भंडारण। अब सबसे बड़ी समस्या किसानों के सामने क्या आती है, अनाज को रखने की। अब पढ़ते हैं, After harvesting the main challenge of a farmer is storage. कि जब किसान फसल को काटता है तो फसल को काटने के बाद उसे रखने की उसे चिंता रहती है कि वो कहाँ रखेगा। ठीक है, Bags of harvested crops are taken from the field to warehouses.
It may be a room of a house और अ कोल्ड स्टोर। कि किसान क्या करता है कि खेत में जब फसल कटती है तो उस अनाज को बोरी में रखता है और बोरी में रखकर, ठीक है, उसे बैलगाड़ी या किसी अन्य साधनों के माध्यम से उसे अपने घर पर लाता है या फिर उसे कोल्ड स्टोर में रखवाता है। There should be no humidity at the place where crops such as gram, moong are stored. कि जहाँ पर भी फसल रखी जाती है, मुख्य तौर पे मूंग और ग्राम, वहाँ पर नमी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर नमी होगी तो वो कीड़े लग जाएँगे और वो जल्द ही ख़राब हो जाएगी आपकी जो फसल आपने काटी है, ठीक है। और साथ ही साथ में जीव जंतु जो है वो वहाँ पर नहीं होने चाहिए, इंसेक्ट्स जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। इससे क्या हो गया, फसल में कीड़े लग जाएँगे और वो आपकी जो फसल जो आपने काट के रखी है बोरी में वो ख़राब हो जाएँगे, ठीक है। Less production in the field. The rain come at proper time, the yield in the field is good. ठीक है कि अगर समान अनुपात में या सही मात्रा में यदि बरसात होती है तो हमें अच्छी फसल प्राप्त होती है। Crops are spoiled due to heavy rains, untimely rains and scarce rainfall और नो रेनफॉल। ठीक है, अगर बरसात ज़्यादा आएगी, बहुत ज़्यादा, अगर टाइम पे बरसात ना आए तो भी, ठीक है, और स्केर्स रेनफॉल मतलब अगर बरसात ना होए, ठीक है, तो भी क्या होता है कि हमारी जो फसल है वो क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है, ख़राब हो जाती है। This affects the income of the farmer. इससे किसान की जो आय है उस पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। अगर फर्स्ट फसल ही नष्ट हो जाएगी तो उसने जो बेचारे ने जो लगाया है, खेत पे पैसा लगाया है, वो फसल ही नहीं होएगी, ठीक है।
In some cases some sudden diseases in the crops also spoiled them. और कभी-कभी क्या होता है, फसलों में कीड़े भी लग जाते हैं, जिसके कारण फसल क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है। Sometimes the yield is not enough even for fulfilling, sorry, fulfilling the requirements of the farmers family. कभी-कभी फसल इतनी भी नहीं हो पाती है कि किसानों के पेट का भरण पोषण हो सके। ये किस सबसे बड़ी समस्या है कि एक तो बरसात समय पर न आना, बरसात ज़्यादा हो जाना, ठीक है, या फिर फसल में कीड़े लग जाना। इसके कारण क्या होता है कि जो किसान होता है उसने जो बीज बोया है, जो मेहनत करी है, उसका भी पैसा उसको नहीं मिल पाता है, ठीक है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट क्लास में हम मैन हैड स्टार्टेड यहाँ से पढ़ेंगे, ठीक है।